सत श्री अकाल। फल खाना तो हम सब लोगों को बहुत ही पसंद है, लेकिन कई बार हम फल खाने में इतनी ज़्यादा गलतियाँ करते हैं कि हमें उसका बेटर न्यूट्रिशन नहीं मिलता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको छः कॉमन मिस्टेक्स बताऊँगी जो हमें बिल्कुल नहीं करनी है फल खाते हुए, क्योंकि अगर आप ये मिस्टेक्स करेंगे तो फल के अंदर जितने भी न्यूट्रिशन है, जितने विटामिन है, वो आपकी बॉडी को नहीं मिल पाएँगे। तो please do watch this video till end. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please do like and subscribe and share with your friends. सबसे पहला तो हम लोग जो कॉमन मिस्टेक करते हैं, हम वो करते हैं फ्रूट्स को खाने के साथ खाने पर। कई बार क्या होता है ना, हम लोग को कुछ मीठा खाने का मन करता है तो हम फ्रूट्स को खाने के साथ खाने लगते हैं। उससे क्या होता है, जब भी आप फ्रूट एंड फ़ूड साथ में लेंगे तो हमारी बॉडी जो होता है ना, वो बहुत कंफ्यूज हो जाती है, क्योंकि यूजुअली फ्रूट्स का डाइजेशन हमारी बॉडी में बहुत फास्ट है, पर जो आपने खाना खाया उसका डाइजेशन थोड़ा स्लो होता है। तो जब आपने दोनों चीज़ इकट्ठे ले ली तो हमारी बॉडी में फ्रूट्स का जो डाइजेशन है वो स्लो हो जाएगा। इसकी वजह से फ्रूट्स जो होते हैं ना, फर्मेंट होने लगेंगे और स्पॉइल हो जाएँगे, जिस कारण की वजह से आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम, या आप बोलेंगे गैस होने लगी, अपच हो गई। कई लोगों को आपने देखा होगा कि वो बोलते हैं फ्रूट्स खाते ही मैंने फ्रूट खाया और मुझे एकदम बाउल मूवमेंट होने लगा। तो ये जो है ना, it is a wrong practice. कभी भी फ्रूट को आप खाने के साथ नहीं खाएँगे। एटलीस्ट फ्रूट में और फूड में दो घंटे का गैप, टाइम गैप होना ही चाहिए। अगर आप इतना मिनिमम गैप रखेंगे तो आपका फ्रूट्स भी अच्छे से पचेंगे और खाना भी, जिससे आपको बेटर न्यूट्रिशन आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर सकती है। सेकेंड इंपॉर्टेंट बात जो हम बहुत कॉमन है कि हम लोग फ्रूट्स को पहले ही कट करके रख देते हैं खाने से पहले। This is very wrong practice, क्योंकि अगर आप कभी भी फ्रूट्स को काट के रख दिया और आप सोचेंगे कि मैं आ, मतलब रात को काट दिया कि सुबह ऑफिस जाऊंगा ले जाऊंगा, साथ में बॉक्स में पैक करके रख दिया, या सुबह ही आपने काट करके रख दिया कि दिन में किसी भी समय खाएंगे, तो ऐसा करने से जब भी आप फ्रूट्स को काट के रख देंगे तो उसका सारे न्यूट्रिशन जो होते हैं ना, फ्रूट्स लॉस कर देता है, तो आपको कुछ नहीं न्यूट्रिशन मिलेगा। आपको जब भी फ्रूट खाना है with in cutting twenty minutes के अंदर आपको फ्रूट्स को कंज्यूम कर लेना है ताकि उसके न्यूट्रिशन इंटैक्ट रहे। अगर आपको फ्रूट्स लेके जाने हैं तो उनको साबुत फॉर्म में लेके जाएं, पर काट के लेके जा कर के एक दो घंटे बाद या ओवरनाइट काटे हुए फ्रूट्स को खाने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। सेकेंड थर्ड इंपॉर्टेंट कई बार क्या होता है ना, आजकल मतलब मार्केटिंग इतनी ज़्यादा हो रही है कि हम लोग जो है ना एग्जॉटिक फ्रूट्स या इम्पोर्टेड फ्रूट्स की तरफ़ बहुत ज़्यादा हम लोग का रुझान सा हो गया कि इम्पोर्टेड फ्रूट है तो पता नहीं उसमें कौन से ज़्यादा न्यूट्रिशन हमें मिल जाएँगे। यूजुअली ऐसा नहीं है। हाँ अच्छे होते हैं कुछ फ्रूट्स कीवी वगैरह अच्छा हो गया, पर द बेस्ट फ्रूट जो आपको सबसे अच्छा न्यूट्रिशन दे सकते हैं वो है लोकल फ्रूट्स। लोकल फ्रूट्स क्यों अच्छे होते हैं? एक तो ये आपके अपने ही क्लाइमेट में ग्रो हुए हैं। मतलब आप जैसे जगह में रहते हैं, अगर गर्मी में रहते हैं तो उसके गर्मी के सीज़न के फ्रूट्स आएँगे, सर्दी में है तो सर्दी के सीज़न के फ्रूट्स आएँगे। ऐसा करने से हमारी बॉडी प्रॉपरली न्यूट्रिशन का एब्जॉर्प्शन कर पाती है और आपको बेटर न्यूट्रिशन आपकी बॉडी को मिलता है। कई बार हम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेड फ्रूट्स वगैरह खाते हैं तो हमारी बॉडी को उतना न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता, क्योंकि हमारी बॉडी को वो जिस टेम्परेचर पे ग्रो हुए हैं या हम जिस टेम्परेचर पे रह रहे हैं इट इज़ क्वाइट डिफरेंट. तो ट्राई टू टेक फ्रूट्स उसी क्लाइमेट का जहाँ आप रहते हैं, मतलब try to consume your local fruits, वो आपकी सेहत के लिए सबसे अच्छा है। Next fourth very common mistake is हम लोग जो फ्रूट जूस पीते हैं। यहाँ पे मैं जो फ्रूट जूस की बात कर रही हूँ वो मैं टेट्रा पैक में निकले वाले जो मिलने वाले फ्रूट जूस है उनकी बात नहीं कर रही हूँ। I am talking about जो हम लोग आ, कभी मार्केट जाते हैं, कोई जूस कॉर्नर जो होता है वहाँ से अपने फ्रूट जूस पिया। ऐसा करने से क्या होता है ना, फ्रूट्स के अंदर बहुत ज़्यादा डाइटरी फाइबर होता है जो हमारे डाइजेशन के लिए अच्छा है, हमारे बाउल मूवमेंट के लिए अच्छा है। It is very good for your skin, जो आपकी स्किन की स्मूथनेस है उस सब चीज़ों के लिए हमारी बॉडी को डाइटरी फाइबर चाहिए होता है जो फ्रूट में नेचुरल तरीके से प्रेजेंट है। अगर आपने बिल्कुल उसका फाइबर निकाल दिया तो वो जस्ट एक जूस पतला, मतलब पानी की तरह पतला रह गया, उसका ज़्यादा कोई हेल्थ बेनिफिट नहीं है। तो ट्राई टू टेक फ्रूट, या तो साबुत फ्रूट खाएँ या अगर आपको जूस पीना है तो उसकी स्मूदी बना लें, पर उसको छान के उसके डाइटरी फाइबर को अलग करके मत पीजिए। और कई बार क्या होता है ना, जब हम क्रश कर रहे होते हैं ना फ्रूट को, तो वो इतना कई बार गर्म हो जाता है मशीन से कि उसके जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना वो ख़त्म हो जाते हैं। तो we should try to consume fruit, पूरा साबुत खा लीजिए या उसे तुरंत काट के खा लीजिए, पर उसका फाइबर रिमूव करके खाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब हम बात करेंगे टेट्रा पैक वाले फ्रूट जूसेस की। उनमें क्या होता है, जो वो फ्रूट जूसेस होते हैं ना, they are actually not fruit juices. उसमें बहुत ज़्यादा शुगर कंटेंट होता है, प्रिजर्वेटिव्स होते हैं और वो आर्टिफिशियल स्वीटनर, स्टेबलाइज़र वगैरह उसमें बहुत सारी चीज़ें उन्होंने डाली होती है ताकि उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ सके।
तो that thing is not good. वो सिर्फ एक आपको आजकल ब्रांडिंग या आपको मार्केटिंग के थ्रू लगने लगा कि it's very good for you, but that is not true. वो इतना अच्छा नहीं है। अनदर इंपॉर्टेंट मिस्टेक जो हम करते हैं, हम फ्रूट्स को दूध के साथ मिक्स करते हैं। यूजुअली तो फ्रूट्स को दूध के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए, खासकर जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं। पर अगर आपको कोई भी फ्रूट को मिक्स करना ही है तो आप सिर्फ तीन फ्रूट्स को मिक्स कीजिए, जैसे बनाना, वो भी जो अच्छे से पका हुआ हो, डेट्स या फिर आम जो होता है अच्छे से पका हुआ। आप इन तीनों चीज़ों को दूध में मिला करके आप स्मूदी या शेक ले सकती हैं। पर कोशिश कीजिए जितने सिट्रस फ्रूट्स हैं उसको दूध के साथ हम नहीं लेंगे, क्योंकि ऐसा लेने से आपको स्किन रैश, एलर्जी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, क्योंकि there is no combination of milk and citrus fruits. Another last very common mistake is अगर हम फ्रूट्स को रात को लें, यूजुअली हमें सनसेट से पहले ही फ्रूट्स खाने चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि फ्रूट्स जो है ना वो खाने से कई बार हमारी बॉडी को डाइजेशन होने में मतलब हमें टाइम लगेगा, लेकिन अगर आपने उसको रात को ले लिया फ्रूट्स को तो हमारी बॉडी का स्लीप साइकिल भी डिस्टर्ब हो सकती है, आपको एसिडिटी, ब्लोटिंग की भी प्रॉब्लम हो सकती है। कोशिश कीजिए बिफोर सनसेट लीजिए फ्रूट्स को। और बेस्ट टाइम जो है ना फ्रूट्स को कंज्यूम करने का है वो है सुबह, मतलब बारह बजे से पहले। अगर आप सुबह सुबह नहीं ले सकते हैं तो कभी भी दो मील्स के बीच में दो घंटे के डिफरेंस पे आप फ्रूट्स को कंज्यूम कर सकते हैं। अनदर इंपॉर्टेंट, जब भी आप फ्रूट्स को रात को खाएंगे ना तो ये आपको वेट गेन की प्रॉब्लम भी कर सकता है, इससे आपको एसिडिटी, ब्लोटिंग तो होगी। तो try to take the fruits before sunset. And I hope you all like my videos. For more video do like and subscribe and share with your friends. Bye.